नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिसकस करेंगे कि ग्रिसियो फुल्विन टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, Grisio Folven Tablet को कैसे लेना चाहिए और Grisio Folven Tablet की वज़ से क्या side effects हो सकते हैं और यहां भी discuss करेंगे कि Grisio Folven Tablet को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन conditions में Grisio Folven Tablet को लेना recommended नहीं होता है ग्रिसियो फुल्विन टैबलेट एक एंटी फंगल दवा है, जिसका उपयोग फंगल इंफेक्शन और यीस्ट इंफेक्शन होने पर किया जाता है। तवचा पर फंगल इंफेक्शन होने पर तवचा में लाल धब्बे, दाद, खाज, खुजली और तवचा में जखम आधी लक्षन दिखाई देने लगते हैं। फंगल इंफेक्शन नाखुनों, मुंहा और जांगु में भी हो सकता है। इसलिए नाखुनों, बुंहा और जांगों के फंदल इंफेक्शन को ठीक करने के लिए भी ग्रिसियो फुल्विन टैबलेट का उप्योग किया जाता है। फंदल इंफेक्शन शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है। बहिलाओं की वजायना में यीस्ट इंफेक्शन होने पर भी ग्रिसियो फुल्विन टैबलेट का उप्योग किया जाता है। की ग्रिसियो फुल्विन टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में ग्रिसियो फुल्विन टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में ग्रिसियो फुल्विन टैबल होना उल्टी आना और उल्टी आने का मन होना आदी साइड इफेक्ट्स ग्रिसियो फुल्मिन टैबलेट की वज़से हो सकते हैं इसके अलावा ग्रिसियो फुल्मिन टैबलेट की वज़से कुछ पसेंट व्यक्तियों में जोरों में दर्द, हैर फॉल, लिवर में सूजन और त्वचा पर रैशेज भी हो सकते हैं। ग्रिसियो फुल्विन टैबलेट की वज़से अन्मिय साइड इफेक्ट्स भी पॉसिबल है। अगर आपको ग्रिसियो फुल्विन टैबलेट को लेने के बाद कोई भी असामान्य लक्षन होता है। तो आपको तुरंत ही डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए। टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलदलग हो सकती है। इसलिए आपको ग्रिसियो फुल्विन टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि ग्रिसियो फुल्विन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में ग्रिसियो फुल्विन टैबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है। अगर आपको किड्नी या लिवर की कोई समस्या है, तो आपको इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए। क्योंकि ग्रिसियो फुल्विन टैबलेट किड्नी और लिवर की समस्याओं को ज्यादा गंभीर बना सकती है। अगर किसी व्यक्ति को ग्रिसियो फुल्विन टैबलेट या इसके किसी भी इंग्रिडेंट से एलर्जी है, तो ऐसे व्यक्तियों को ग्रिसियो फुल्विन टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए। प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को ग्रिसियो फुल्विन टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को ग्रिसियो फुल्विन टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं